मित्रो नमस्कार मैं हूँ आसी समाले आपके साथ और आप देखने हैं आर्जी नियूट आर्जी नियूट में आपका स्वागर लब जिहाद का आरोपी गरबदार आपको बता चलगे उत्व पेदे जिला वरेली के लब जिहाद का मुख आरोपी गरबदार 28 lt. 19 abs को दरज हुअ था लब जिहाद का मुख दा लब जिखान का मुखदार कानून वन ने के वाद बरेली में दरज भूध पहला मुख दर्ज होने के बाद से फराल से लब जिहाद अव्यूarth edator मुख्वित 6 देवनी फाड़क से किया गरफदार उत्यप्रदेजला यूब की बड़ेली में लब जहात के एक मामले में बड़ेली ने एक यूबक की गरफदार की है बताये जाता है कि यूबक कई दूर भागना चाहता था जावाए पुलिस की गरत में नहीं आ सके एक वाफिर आपको पूरा मामला बता दें कि जबरन धर्मान दर्म को लेकर बरेली पुलिस ने कानून के तेप पहले एफाराई दर्श की थी जहाँ ओएस एमद नाम के एक सक्स पर आरोप लगा था कि वह दूसरे समूदाए के चाहतर को प्रलोवन दे कर जबरन धर्म परिवरतन करने का दवाब बना रहा था पुलिस चाहतरा के पिता की सिकायत तक पुलिस ने रिपोर्ट दर्श कर आरोपियों की चाह सुरू कर दी पुलिस ने उस समय बतायक था कि देरोनी छेतर के एक गाउ के रहने वाले किसान ने थाना पुलिस से की गई सिकायत में कहा था कि पड़ाई के समय गाओ के उवैस एमध पुत्र रफीक एमध ने उसकी विटी से जान पैचान कर ली थी उसने आरूप लगाये थे कि उवैस एमध वहला फुसला कर प्लोवन और दवाब में लेका चातरा पा धरम परिवरतन के लिए दवाब बना रहा है और अपनी साजिस को पूरा करने के लिए लगाता दवाब बनाने में लगा है बरूद पर चातरा के पिता और परिवार को जान से मारने की धमकी दे रहा है और गाली को लौच करता है उन्होंने यह भी बताए कि छात्रा के पिता की सिकायत को गंबेर लेकर आरोफी के खिलाब उत्तर प्रदेश बिदी वरुद धर्म सब पर्मियतन प्रतीसेश अधिनियम और धारा पांसो चार पांसो चे के तैस के इस दसकर आरोफी की चास सुरू कर दी थी फिलाल आल्क पुल्स ने युवक की गरफदारी कर ली है जल्द युवक को कोट के सामने पेस्ट किया जाएगा बन गख़रुक ममराइज ने टैस कर एक बहुत है जाएएग गरफदार गांसा मुजड्याएजिर अभी देवरु धर्मान तरण विधेक आया था उसके तहते मुकदमा लिखा गया देवरणिया में तो उसका जो आरूपी था वैस उसे अज गरपतार कर लिया गया है जहां शुक्षा एक जुनून है जुनून है एजुकेशन इस पैशन